महान व्यक्ति कौन है? इसके कई माप और परिमाण हो सकते हैं लेकिन एक चीज जो प्रामाडिक रूप से कही जा सकती है वो ये देखना है कि अमुक व्यक्ति का उसके आसपास के लोगों पर क्या प्रभाव पड़ा? नमस्कार मेरा नाम प्रतीक्षा है और आप देख रहे हैं तारीक जिसमें हम सुनाते हैं उस तारीक से जड़ी हुई भारत की एतिहासिक कहानिया आज 12 जन्वरी है और आज की तारीक का सम्मंध है स्वामी विवेका नन से 1984 में भारत सरकार ने निड़ने लिया कि 12 जन्वरी को राष्ट्रिय युवा दिवस के रूप में मनाया जाएगा कारण की इसी दिन 1863 में स्वामी विवेका नन्द का जन्व हुआ था इस अवसर पर हम आपको विवेका नन्द के जीवन के तीन किस्सों से रूबरू करवाना चाहते हैं उनके जीवन की तीन मुलाकातों से पहली मुलाकात 1893 की बात है विवेका नन्द अमेरिका जाने के लिए एक शिप SS Impress of India से यात्रा कर रहे थे तब पानी के जहाज से चलना ही लंबी दूरी की यात्रा का एक मात्र साधन हुआ करता था शिप का रूट जपैन से कैनडा तक था और स्वामी विवेका नन्द के साथ एक और व्यक्ति इस शिप पर सवार था जो थे जमशेद जी टाटा टाटा सिल्क के कारोबार के लिए जापान पहुँचे थे और वहां से आगे कारोबार के सिलसले में शिकागो जा रहे थे 30 साल के विवेका नन्द और 54 साल के जमशेद जी ने इस यात्रा में करीब 20 दिन का सवर साथ गुजारा हाला कि तब स्वामी विवेका नन्द उस तरह फेमस नहीं हुए थे बलकि जमशेद जी भी उन्हें सिर्फ एक सन्यासी के तौर पर जानते थे इस यात्रा के दोरान जमशेद जी ने विवेका नन्द को बताया कि वो भारत में स्टील इंडस्ट्री लाना चाहते है तब स्वामी विवेका नन्द जमशेद जी से कहा कि रो माटीरियल के धन्दे से वो पैसा तो कमा लेंगे लेकिन इससे देश का भला नहीं होगा उन्होंने सुझाओ दिया कि भारत में उत्पादन की टेक्नोलोजी आनी चाहिए ताकि भारत दूसरों पर निर्भर ना रहे इस बात का जिक्र टाटा बिजनिस घराने स्टुडी वेबसाइट पर दिया गया है इस दोरां दोनों के बीच एक रिसर्च इंस्टिटूट खोलने को लेकर भी चर्चा हुई इसके बाद दोनों अपने अपने रास्ते चले गए 1897 में जब विवेकानन भारत लोटे तब उनका बहुत नाम हो चुका था टाटा अब तक एक रिसर्च इंस्टिटूट खोलने का मन बना चुके थे उन्होंने 23 नमंबर 1898 को स्वामी विवेकानन के नाम एक पत्र लिखा शिप पर हुई मुलाकात का जिक्र करते हुए टाटा ने उन्हें रिसर्च इंस्टिटूट की याद दिलाई जिसके बारे में दोनों के बीच चर्चा हुई थी टाटा ने इस मामले में उनका समर्थन किया और उनसे निवेधन किया कि वो युवाओं को इस मुहिम में जोडने के लिए एक पैंफलेट छापे जिसका पूरा खर्च टाटा उठाएंगे विवेकानन इन देनों रामकृष्न मिशन के काम में बिजी थे इसलिए पैंफलेट तो नहीं छप पाया लेकिन उन्हों ने अपनी शिश्या सिस्टर निवेधिता को जमशेच जी से मिलने भेजा और रामकृष्न मिशन के अंग्रेजी अकबार प्रभुध भारत के जरिये इस इंस्टिटूट के लिए समर्थन इकठा किया सिस्टर निवेधिता और जमशेच जी ने मिलकर एक रिसर्च इंस्टिटूट का खाका तयार किया टाटा ने पूरे 30 लाग रुपे देने का एलान किया और सरकार के पास प्रस्ताव भेजा लेकिन वोईसरोय लॉट करजन ने इस प्लान को रद कर दिया इसके बाद सिस्टर निवेधिता 1901 में लंदन गई और वहाँ जाकर इंस्टिटूट के लिए समर्थन जुटाने की कोशिश की उन्होंने वहाँ एक एजुकेशन डिपार्टमेंट के सर जॉर्ज बिर्वुट से मुलाकात की बिर्वुट ने कलकत्ता और बॉंबी उनिवर्स्टी की बधाली का हवाला दिया और मदद से इंकार कर दिया तब सिस्टर निवेधिता ने पैट्रिक गेडेस से मदद मागी गेडेस तब जाने माने समाज शास्त्री और बायोलिजिस्ट थे गेडेस खुद भी विवेकानन से मिल चुके थे दोनों की मुलाकात साल 1900 में पेरिस में हुई थी गेडेस की एक आँख में कुछ दिक्कत थी जिसके चलते वो हमेशा परिशान रहते थे जब इस बारे में उन्होंने विवेकानन को बताया तो विवेकानन ने जवाब दिया प्रफेसर बी माइन्ड माइंड नौट आई माइनड यानी प्रफेसर दिमाग पर ध्यान दीजे आँख या एहम पर नहीं केड़ेस विवेकानन से बहुत प्रभावित थे, इसलिए सिस्टर निवेदिता की कहने पर उन्हों ने रिसर्च इंस्टिटूट के लिए सरकार में पैरवी की साल 1902 में स्वामी विवेकानन की मृत्य हो गई, 1904 में जमशेद जी भी चल बसे लेकिन इसके बाद भी सिस्टर निवेदिता रिसर्च इंस्टिटूट के लिए लगातार कोशिश करती रही आखिरकार साल 1907 में सरकार ने इस प्रस्ताव को हरी जंडे दी, सरकार चाहती थे कि इंस्टिटूट बॉम्बे में खुले लेकिन टाटा ने 1889 में मैसूर में जमीन हासल कर ली थी मैसूर के महराजा कृष्णा जी वाडियार इंस्टिटूट के लिए 372 एकड जमीन देने को तयार हो गए थे जिसके बाद 1909 में इंजिन इंस्टिटूट आफ साइंस बैंगलोर अस्तित्व में आया और आने वाले सालों में भारत का प्रीमेर शिक्षासंस्थान बना दूसरी मुलाकात 30 जुलाई 1893 को सौमी विवेकानंद अमेरिका पहुँझे वहाँ शिकागो में धर्मसंसत का आयोजन होना था अमेरिका प्रवास के दोरान एक फ्रेंट सिंगर एमा कालवे उनकी शिश्या बनी एमा कालवे ने अपनी दोस्त को विवेकानंद और रॉक्फेलर की मुलाकात का किस्सा सुनाया था रॉक्फेलर कौन? पहले ये जान लेते हैं पूरा नाम रॉन डी रॉक्फेलर एक अमेरिकी बिसनस्मैन हुआ करते थे कतई रईस, शायद आधुनी के इतिहास के सबसे ज़ादा रईस विक्ती रेफरेंस के लिए समझे कि अमेरिका में तेल का धंदा शुरू करने वाले वो पहले विक्ती थे उन्होंने Standard Oil नाम की एक कमपनी बनाई जो अमेरिका का 90% ओयल ट्रेड चलाती थी बाद में Standard Oil ही तूट कर Exxon Mobil और Chevron जैसी बड़ी तेल कमपनिया बनी 1937 में जब रॉक्फेलर की मृत्ती हुई तब उनकी दॉलत थी 140 करोड अमेरिकी डॉलर तब अमेरिका की GDP थी 9200 बिलियन डॉलर यानि रॉक्फेलर की कुल कमाई अमेरिका की GDP का लगभग देड़ प्रतिशक हुआ करती थी रॉक्फेलर और विवेका नंद की मुलाकाद अप्रेल 1894 में हुई धर्मसंसद में अपनी स्पीच के बाद विवेका नंद मशूर हो चुके थे जॉन रॉक्फेलर तब मानसिक अब साथ से गुजर रहे थे ऐसे में उनके दोस्तों ने उन्हें भारत से आई इस स्वामी से मिलने की सलाह दी विवेका नंद अपने एक सहयोगी के यहां ठहरे हुए थे जो रॉक्फेलर का दोस्त हुआ करता था एक दिन जब रॉक्फेलर अपने दोस से मिलने पहुचे तो पता चला विवेकानन यही ठहरे हुए है रॉक्फेलर सीधे उनके कमरे में बुझे तब रॉक्फेलर की हैसियत ऐसी थी कि राश्पती भी उनको नज़र अंदाज नहीं कर सकसा था विवेकानन किताब पढ़ रहे थे उनके रॉक्फेलर की तरफ ध्यान ही नहीं दिया अंत में जब ध्यान दिया तो दोनों में बात शुरू हुई विवेकानन को एसास हुआ कि रॉक्फेलर अकूत धन संपत्ती के मालिक हैं लेकिन फिर भी दुखी और निराश है विवेकानन ने उनसे कहा तुम्हारे पास अगर इतना पैसा है तो क्या इसका मतलब है कि तुम दूसरों से ज़्यादा बुद्धिमान हो हाँ बिल्कुल रॉक्फेलर ने जवाब दिया विवेकानन ने तब उनसे कहा तुम एक आम आदमी से दस गुना समझदार हो सकते हो लेकिन तुम्हारी दौलत उससे हजार गुना है साथ ही ये सुझाव देते हुए कहा क्यो न तुम इस पैसे का इस्तेमाल लोगों की मदद के लिए करो रॉक्फेलर को लगा क्या बकवास कर रहा है ये आदमी और उनको पैसे देने से मेरी क्या मदद होगी रॉक्फेलर उठे और चलते बने एक हफता गुजरा रॉक्फेलर ने दुबारा विवेकानन से मिलने का निश्चय किया कमरे में दाखिल होते ही उन्होंने विवेकानन की टेबल में एक कागस का टुकड़ा रखा उसमें वो रकम थी जो रॉक्फेलर ने चैरिटी के लिए दान की थी बोले ये रहा अब तो तुम संतुष्ट हो गए होगे अब इसके लिए तुम मुझे धन्यवाद कह सकते हो स्वामी विवेकाननन ने टुकड़ा उठाया बोले धन्यवाद तुम्हें मेरा करना चाहिए बाद में रॉक्फेलर ने रॉक्फेलर फाउंडेशन नाम की एक चैरिटी संस्था की स्थापना की और अमेरिका के सबसे बड़े फिलांथ्रोपिस्ट के तौर पर जाने गए 1950 में रॉक्फेलर फाउंडेशन की मदद से पुड़े में वायरस रिसर्च लाब की स्थापना हुई और फाउंडेशन ने भारत में अगरिकल्चर रिसर्च के लिए मदद देने का काम भी किया ऐसा तो नहीं कहा जा सकता कि रॉक्फेलर की चैरिटी का समस्ति श्रेश स्वामी विवेकानन को मिलता है लेकिन इतना जरूर है कि विवेकानन से मुलाकात का उनकी सोच पर गहरा असर पड़ा था तीसरी मुलाका, 1896 में अमेरिका में एक नाटक फशूर हुआ था नाटक का नाम था जियल सेरा बनहार्ट नाम की एक एक अक्टरस मुख्यभू मिका में थी और फ्रेंच भाषा के इस नाटक की विशेवस्तु थी बुद्ध का जीवन नाटक में बुद्ध जब ध्यान में मग्द थे तब इजियल नाम की एक लड़की बुद्ध को रिजहाने की कोशिश करती है फरवरी 1896 में स्वामी विवेका नंद इस नाटक को देखने पहुचे धर्मसंसद में अपने भाषर से वो काफी लोगप्री हो चुके थे सैरा बॉनहार्ट ने दर्शक दीरगा में स्वामी विवेका नंद को बैटे देखा नाटक खत्म होने के बाद उन्हें मुलाकात के लिए बुलाया इत्तिफाक किये कि इस दोरान मशूर वेग्यानिक और इनोवेटर निकोला टेसला भी वहां मौजूद थे यही पर टेसला और स्वामी विवेका नंद की पहली मुलाकात हुई 49 साल के टेसला तब तक AC मोटर का आविशकार कर चुके थे और निकोला टेसला कंपनी भी खोल चुके थे इत्तिफाक था कि इससे कुछ दिन पहले ही स्वामी विवेका नंद ने एक पत्र लिखा था जिसमें उन्होंने टेसला का जिक्र किया था विवेका नंद रचनावली वॉल्यूम फाइव में इस पत्र का जिक्र है विवेका नंद लिखते हैं मिस्टर टेसला सोचते हैं कि वो मैट्स की एक्वेशन से बल और पदार्थ का उर्जा में ट्रांस्वोमेशन साबित कर सकते हैं मैं अगले हफते उनसे मिलकर उनका ये नया गडिती ये प्रेयोग देखना चाहता हूँ इसी पत्र में वो आगे कहते हैं कि टेसला का ये प्रेयोग वेदान्त की साइन्टिफिक रूट्स को साबित कर देगा जिसके मुताबिक ये पूरा विश्व अनन्त उर्जा का ही रूपान तरण है दोनों के बीच ठीक ठीक क्या बात हुई ये किसी जगह पर दर्ज नहीं है लेकिन बाद में टेसला के लेखन और रिसर्च पर इस मुलाकात का प्रभाव दिखता है 1907 में टेसला ने Man's Greatest Achievement शीर्चक के साथ एक लेक लिखा इसमें उन्होंने आकाश और प्राण जैसे संस्कुत शब्दों का प्रयोग किया है टेसला लिखते हैं सभी पदार्थ मूल रूप से एक ही तत्व से निकले हैं और इस तत्व की कोई शुरुवात नहीं है सब पूर नाकाश में यही फैला हुआ है और ये तत्व जीवन देने वाले प्राण या रशनात्मक उर्जा से प्रभावित होता है इसके अलावा अंतर राश्ट्री टेसला सुसाइटी के अध्रक्ष रहे टॉबी ग्रोट्स का एक आलेक है जिसमें ग्रोट्स टेसला और विवेकानन की मुलाकात का जिक्र करते हैं हलाकि टेसला पदार्थ और उर्जा के संबंध को स्थापित करने में कामियाब नहीं हो पाए थे लेकिन वेदान दर्शन के प्रभाव के चलते इस पर उनका पक्का भरोसा था बात में वैग्यानिक आलबर्ट आइंस्टाइन ने पदार्थ उर्जा संबंध समीकरन को साबित किया था 1897 में भारत लोटकर स्वामी विवेकानन के लेक्चर्ज में भी टेसला का जिक्र मिलता है एक जगे वो कहते हैं वर्तमान के कुछ सबसे बुद्धिमान वैग्यानिकों ने वेदान्त के विज्ञान सम्मत होने को सुपीकार किया है इन में से एक को मैं निजी तौर पर जानता हूँ ये वेक्ति दिन रात अपनी लाब में ही लगा रहता है इसके पास खाने का वक्त भी नहीं है लेकिन मेरे द्वारा दिये गए वेदान्त के लेक्चर को अटेंट करने के लिए वो घंटों खड़ा रह सकता है उसके अनुसार ये इतने विज्ञान सम्मत हैं कि विज्ञान आज जिन निश्करशों पर पहुँच रहा है ये उनसे पूरी तरह मेल खाते हैं स्वामी विवेकानन को जानने के लिए उनके बारे में पढ़ा जाना जरूरी है लेकिन उससे भी ज्यादा जरूरी है कि हम उनके लिखे उनके कहे को भी पढ़े इसी उम्मीद के साथ कि आप मन से सदा युवा बने रहेंगे ललन टॉप परिवार की ओर से आप सभी को राश्ट्रिय युवा दिवस की हारदिक शुपकाम लाएं